नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि HCG card test या प्रेगनेंसी कार्ड टेस्ट को परफॉर्म करने का सही प्रोसीजर क्या है। इस वीडियो में हमने ANAMOL LABORATORIES PRIVATE LIMITED द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए किट को यूज़ किया है। तो दोस्तों, टेस्ट परफॉर्म करने से पहले हम एक बार देख लेते हैं कि किट कंपोनेंट्स क्या क्या हैं। हमारे किट के कंपोनेंट्स हैं ये हमारा पाउच जिसके अंदर हमारी टेस्ट डिवाइस या फिर कैसेट है और उसके साथ में किट के अंदर दिया जाता है इंस्ट्रक्शंस फॉर यूज़। हम रेकमेंड करते हैं सारे यूज़र्स को कि एक बार टेस्ट रन करने से पहले इंस्ट्रक्शंस फॉर यूज़ को ज़रूर ध्यान से पढ़ ले। दोस्तों, इसके अलावा आपको कुछ और चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो कि किट के अंदर नहीं दिया गया होगा, जैसे फॉर एग्जांपल टाइमर या स्टॉप वॉच, सैंपल ड्रॉपर और पेशेंट का सैंपल जिसमें से हम टेस्ट रन करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, अब हम प्रोसीजर की तरफ ध्यान देते हैं। प्रोसीजर फॉलो करने के लिए सबसे पहले आप टेस्ट पाउच को फाड़ दीजिए और उसके अंदर से हमारी जो टेस्ट डिवाइस है उस डिवाइस को निकाल करके एक क्लीन और ड्राई सरफेस के ऊपर रख दीजिए। उसके बाद हमें यहाँ पर 2 ड्रॉप पेशेंट का सैंपल ऐड करना है। जैसे ही हमने यहाँ पर 2 ड्रॉप पेशेंट का सैंपल ऐड कर दिया, उसके बाद हमें यहाँ पर स्टॉप वॉच चालू करनी है और 5 मिनट के लिए हमें इस टेस्ट को इंक्यूबेट करना है। हमारी जो बैंड्स की रीडिंग हम लेंगे वो ठीक 5 मिनट के बाद हम बैंड्स की रीडिंग लेंगे। अब दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा इंक्यूबेशन टाइम कंप्लीट हो चुका है और क्योंकि हमारा इंक्यूबेशन टाइम कंप्लीट हो चुका है उसके बाद हम इस टेस्ट कैसेट को ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे। अब जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर टेस्ट कैसेट में C लिखा है और T लिखा है। C का मतलब है कंट्रोल और T का मतलब है टेस्ट। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो बैंड्स हमको क्लियरली विजिबल हो रहे हैं। एक बैंड हमारा कंट्रोल की तरफ विजिबल हो रहा है और एक बैंड हमारा टेस्ट की तरफ विजिबल हो रहा है। तो जो कंट्रोल का बैंड हमें यहाँ पर विजिबल हो रहा है, इसका ये मतलब है कि हमने जो टेस्ट परफॉर्म किया है वो प्रोसीजर में हमने कोई गलती नहीं करी है और हमारा टेस्ट और हमारा प्रोडक्ट ठीक तरीके से काम कर रहा है। और जो दूसरा बैंड हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है टेस्ट का, वो भी बैंड हमें क्लियरली विजिबल हो रहा है। इससे हम ये कंक्लूड कर सकते हैं कि जो पेशेंट सैंपल हमने यहाँ पर यूज़ किया है वो HCG के लिए पॉजिटिव है। इसका ये मतलब है कि ये पेशेंट सैंपल प्रेग्नेंट लेडी का पेशेंट सैंपल है। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको हेल्पफुल रही होगी। अगर आप हमारी इसी तरीके से वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए हमें और कोई अगर आप सुझाव देना चाहते हैं तो। Thank you very much friends.